Hello friends, welcome to my channel. Friends, today I am going to show you how to do filming for CT scan PNS और CT scan neck. So यहाँ से सबसे पहले पेशेंट का डेटा लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो रिकॉन किया है हमने उसको आपको सिलेक्ट करना है, उसको रिफॉर्मेट में क्लिक करके उसमें जाना है। Okay, starting point, ending point, कौन सा फॉर्मेट लेना है, कितना जूम करना है, वो सब कुछ मैं आपको ये वीडियो में शो करने जा रहा हूँ। ठीक है, सबसे पहले तो आपको जब भी आप स्कैन करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि पेशेंट का बायोप्सी किया है तो बकल म्यूकोसा में है, वोकल कॉर्ड में है, नेजोफेरिंग्स में है, एल्वेओलस में है, वो सब कुछ आपको थोड़ा सा तो पता होना ही चाहिए कि हमने क्या स्कैन किया है। ऐसा नहीं है कि CT scan नेक लिखा और आपने स्कैन करके छोड़ दिया। उसको आपको क्लिनिकली भी देखना होगा कि उसको कहाँ पे दिख रहा है, स्वेलिंग है तो कहाँ पे है, क्योंकि वो सब आप देखोगे तो ही आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। बाकी नहीं तो आप तो ऐसे ही स्कैन करके छोड़ दोगे। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ स्टार्टिंग पॉइंट। देखो, आप CT scan PNS करो या नेक करो, उसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। आपको सिर्फ ये फ्रंटल sinus है उसके थोड़ा ऊपर से स्टार्ट करना है। ओके, यहाँ से फ्रंटल sinus स्टार्ट हो रहा है यहाँ से, तो स्कैन तो आपको पता ही है, फिर भी बता रहा हूँ। यहाँ से लेके आपका ये जो थायराइड है, थायराइड ग्लैंड, वो कवर होना चाहिए। ठीक है, थायराइड ग्लैंड के नीचे सपोज यहाँ पे अभी ये यहाँ पे थायराइड ग्लैंड एंड हो गया। ये तो मैंने स्कैन CT scan PNS किया है, बट मैंने थोड़ा एक्सटेंडेड ही लिया है, पहले से थायराइड कवर कर लिया है मैंने। नेक में भी ऐसा ही होता है, आर्च ऑफ एओर्टा तक आपको लेना होगा, सपोज CT scan नेक लिखा है तो। ओके, दोनों स्कैन सेम ही रहता है, ऐसा कुछ ज़्यादा इशू नहीं है। थायराइड कवर कर लेना चाहिए आपको। CT scan PNS only लिखते हैं तो देखो उसमें क्या रहता है कि मैंडिबल कवर किया, वोकल कॉर्ड कवर करना ही है, तो वोकल कॉर्ड के थोड़ा ही नीचे आप कवर करोगे तो थायराइड ग्लैंड आता है, समझेगा नहीं आप। ये थायराइड ग्लैंड आ गया दोनों। तो आपको CT scan PNS लिखा है या CT scan नेक लिखा है विद कॉन्ट्रास्ट, तो उसमें कोई इश्यू नहीं है। फ्रंटल sinus से लेकर नीचे थायराइड ग्लैंड आपको कवर कर लेना है। ओके, उसमें सब कुछ आएगा, आ जाएगा, naso, oro, hypopharynx, vocal cords, thyroid glands. Okay, but buccal mucosa के लिए आप स्पेशली करते हैं तो उसमें यह पफ चिक करना ज़रूरी है। पफ चिक करने से ये थोड़ा एक्सटेंड होता है, या बकल म्यूकोसा अलग से दिखेगा, तो क्या है डायग्नोसिस में बहुत ही अच्छा रहता है। ठीक है, तो चलो अभी फिल्मिंग करते हैं।
इसमें मेरा टोटल में दो फिल्म एक्सियल का देने वाला हूँ और एक फिल्म में सजाइटल और कोरोनल का MPR mix. और सपोज बोनी विंडो करके आपको चेक करना होगा कि बोन में लीजन तो नहीं है। सपोज बोन को इन्वॉल्व कर रहा है तो आपको एक फिल्म में एक्सियल और कोरोनल बोनी विंडो मिक्स करके आपको दे देना है। ओके, तो ऐसे एक फिल्म आपका एक्स्ट्रा हो जाएगा। यहाँ पे बकल म्यूकोसा में यहाँ पे एनहांसमेंट है राइट में, CA buccal mucosa right side होना चाहिए। ओके, तो अभी एक्सियल का सबसे पहले फिल्मिंग करते हैं। फॉर्मेट में लेने जा रहा हूँ यहाँ पे 30 का फॉर्मेट लेता हूँ तो दो फिल्म 30-30 वाली करते हैं तो 60 इमेजेस टोटल होता है। ओके, तो उसमें क्या करना है कि आपको पहली दो जो लाइन है उसमें पहला आपको स्कैनो देना है, फिर यहाँ पे जो भी आपका बकल म्यूकोसा का लीजन और कुछ भी है तो दो लाइन जो है 9 इमेजेस उसमें आपको प्लेन सेक्शंस डाल देना है। ओके, फिर 60 में से 10 माइनस हुआ, 50 इमेजेस बचा है। 50 इमेजेस में से आपको 40 इमेजेस पोस्ट कॉन्ट्रास्ट देना है और नेक्स्ट जो 10 इमेजेस लास्ट में बचेंगे उसमें जो भी पॉजिटिव है उसको आपको जूम करके दे देना है। ओके, तो वैसे हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो प्लेन इमेजेस है वो डाल देता हूँ। ये मैंने प्लेन सेक्शंस लिया है। यहाँ पे प्लेन सेक्शंस में भी क्या करना है आपको कि जो पॉजिटिव है उसको ही सिर्फ आपको डालना है प्लेन सेक्शंस में। जैसे कि पहला इमेज हमारा स्कैनो का आ गया। ओके, फिर अभी इसको बकल में है तो मैं बकल वाला ही और 9 इमेजेस डाल देता हूँ। 1 2 3 प्लेन डालना है बट पॉजिटिव इमेजेस he plane sections में आपको डालना होगा। देखो, ठीक है, यहाँ पे मैंने ये प्लेन इमेजेस डाल दिया है। अभी इसको जूम कैसे करना है, सबको सिलेक्ट किया, इतना जूम दे देना। नीचे वाला सर्वाइकल स्पाइन का कटेगा तो उसका इश्यू नहीं है, बट पैरोटिड ग्लैंड्स कटना नहीं चाहिए, इतना आपको जूम देना होगा। पैरोटिड ग्लैंड साइड पे आएगा वो कटना नहीं चाहिए। तो अभी हमारा ये इतना हो गया। अभी 40 इमेजेस का मैं लूप बना के अभी वापस इसमें जाता है रिफॉर्मेट। स्टार्टिंग पॉइंट आपको लेना होगा, फ्रंटल sinus से कवर कर लो, यहाँ से फ्रंटल sinus से लेके यहाँ पे सेट स्टार्ट करता हूँ मैं, ये वाला सेट स्टार्ट।
सो यहाँ पे फ्रंटल sinus पे आपने सेट स्टार्ट दिया, फिर उसको यहाँ से पकड़ के नीचे ले जाना है। अभी ये मेनली मैंने किया है PNS के लिए, तो मैं ये अभी नहीं दे रहा हूँ, ये थायराइड ग्लैंड, ठीक है। तो मैं इसको वोकल कॉर्ड तक कवर कर लेता हूँ, मतलब जैसा ही मैंडिबल ख़त्म हुआ उतना उसके बाद में वोकल कॉर्ड स्टार्ट हो, बस यहाँ तक सेट एंड करके 40 इमेजेस, 10 इमेजेस मैंने प्लेन दिया, 40 पोस्ट कॉन्ट्रास्ट। अभी जो 10 बचेगा उसके अंदर हम डालते हैं पॉजिटिव इमेज। ओके, 40 इमेज डाल के यहाँ से आउटपुट फिल्मर और ओके कर देते हैं तो डायरेक्ट फिल्म में चला जाएगा। बीच में से एक भी इमेजेस आपको कट नहीं करना है, लूप बना के डाल देना। फिर जो भी है देखो यहाँ पे चला गया। ओके, ये एक इमेज एक्स्ट्रा है। अभी सबको हम सिलेक्ट कर देते हैं एक साथ में। प्लेन को तो जूम किया ही, अभी कॉन्ट्रास्ट को सबको मैं सिलेक्ट करके इसको जूम ऐसे कर देना है, सबको सिलेक्ट करके एक साथ में। ओके, इतना जूम करना है, पैरोटिड ग्लैंड कटना नहीं चाहिए, इतना जूम आपको करना है। नीचे का पोर्शन कटेगा पोस्टीरियर, उसका इश्यू नहीं है, नीचे का कटेगा उसका इश्यू नहीं है, ये पैरोटिड ग्लैंड कटना नहीं चाहिए, बस इतना आपको जूम करना है। सेकंड फिल्म पे हम जाते हैं, इसको भी इतना जूम कर दो, फिल्म खाली दिखना नहीं चाहिए, इतना जूम आपको अच्छे से करना है। अभी देखो दो लाइन बची है, 10 इमेजेस। मैं यहाँ पे बकल म्यूकोसा का जो भी लीजन है उसको मैं 1 by 1 F1 से 1 by 1 images डाल के उसको मैं जूम करके लास्ट में दे देता हूँ। तो क्या है कि वो फाइनली जो भी देखेगा उसको वो अच्छा दिखेगा कि ये फिल्मिंग अच्छा किया है, ज़्यादा उसको देखना नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट ही उनका ध्यान वो इमेजेस पे चला जाएगा कि ये पॉजिटिव इमेज यहाँ पे है। ओके, अभी ये राइट बकल म्यूकोसा है तो इतना इमेजेस इसको मैक्सिमम आपको जूम कर देना है, ऐसे करके, ऐसे करके इतना पॉजिटिव इमेज दे देना। सपोज आपको पॉजिटिव इमेज देने नहीं आता है तो फिर आपको 10 इमेजेस प्लेन देना है, 50 इमेजेस पूरा यहाँ तक एंड तक आपको पोस्ट कॉन्ट्रास्ट लूप बना के डाल देना, कोई इशू नहीं है। ओके, अभी एक फिल्म जो बचती है उसके अंदर हम 20 का फॉर्मेट लेते हैं। 20 का फॉर्मेट में आधा आधा, अभी कितना इमेज है, अभी यहाँ पे 12 इमेजेस में देने वाला हूँ कोरोनल और बाकी के 2 लाइन में सजाइटल MPR। Okay, अभी कोरोनल में आपको देख लेना है कि भाई कहाँ पे कैसे दिख रहा है। इसको थोड़ा ऐसा कर देना, रोटेशन करोगे तो इजीली आ जाएगा। ठीक है, ये व्यू आपको कर देना है ऑब्लिक करके। इसको भी आपको ऐसे ही करना है कि भाई ये sinus यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, अभी ये बकल म्यूकोसा तो यहाँ पे है, तो यहाँ से स्टार्टिंग यहाँ से देना ज़रूरी है। ओके, तो आपको 1 by 1 image, 1 1 image F1 F1 करके डालना होगा, नहीं तो एक साथ में लूप बना दोगे ये तो फिर ये तो जो देखना है वो दिखेगा ही नहीं। ओके, 1 1 इमेजेस आपको डालना है, इसमें लूप मत करना MPR जब भी देते हो आप, नहीं तो फिर वो आपका मिस हो जाएगा। इसमें भी ऐसा ही है कि एंड तक पूरा देना तो सब है, क्योंकि यहाँ पे नेक में नोड्स वगैरह भी रहते हैं, तो वो आपको दे देना है, पर F1 करके 1 1 इमेजेस आपको डालना होगा। ठीक है, अभी कोरोनल आ गया, इसको आप ऐसा जूम कर दो। 5x4 का फॉर्मेट लेके देखता हूँ मैं, नहीं इसमें दे सकते हैं, ऐसा अच्छा लगेगा। चलो अभी 20 का ही ठीक है, ये हो गया। अभी ये इतना बचा है, इसमें सजाइटल इमेजेस आपको डाल देना होगा। अभी सपोज आपके सेंटर में ऐसा बोलते हैं कि भाई कोरोनल का एक फिल्म चाहिए और सजाइटल का एक फिल्म चाहिए, तो फिर आपके ऊपर डिपेंड है। अभी इसका भी राइट में बकल में है तो यहाँ से स्टार्ट करना है आपको। इसको भी F1 करके मेनली राइट का ही मैं साइज दे रहा हूँ, लेफ्ट का मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि लेफ्ट में तो कुछ नहीं है। सपोज आपको एक फिल्म पूरा कोरोनल और एक फिल्म पूरा साइज देना है तो कोई इश्यू नहीं है, तो फिर आप लूप बना के डाल सकते हो, तो आपका क्या है फिल्मिंग भी ज़्यादा हो जाएगा। वैसे तो हम यहाँ पे 3 फिल्म देते हैं, तो इसमें हम ऐसा सेटिंग कर देते हैं। ठीक है, तो ये आप देख सकते हो कि कोरोनल और साइज मैंने मैक्स कर दिया। यहाँ पे लिख देना राइट टू लेफ्ट और मीडियल टू लेटरल, ऐसा लेटरल टू मीडियल ऐसा लिख सकते हो।
ठीक है, तो ये हमारा ct scan pns और ct scan नेक, आप जो भी बोलो, वो फिल्मिंग ऐसे हम करते हैं। 3 फिल्म हो गया, 2 फिल्म में एक्सियल, ये नीचे यहाँ पे पॉजिटिव डाल दिया और थर्ड फिल्म में MPR। Suppose bones में बोन का इन्वॉल्वमेंट है तो 1 फिल्म एक्स्ट्रा मैं करूँगा, उसमें आधा एक्सियल और आधा कोरोनल, ऐसे करके बोन का एक फिल्म हो जाएगा, बोनी विंडो फिल्म। ओके, तो ये था आज का हमारा ct scan pns और CT scan neck, you can say filming of CT scan neck और ct scan pns with contrast, ऐसा फिल्मिंग करते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, आपको समझ में आ गया है। कुछ भी दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। ठीक है, thanks for watching. Please like, share and subscribe my channel and press bell icon for more updates. Thank you.